Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friends, आज एक हमारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक व्रद्धि और विकास है, Growth and Development, जो कि हर यूनिवर्सिटी में, चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी हो, उसमें व्रद्धि और विकास टॉपिक हंड्रेड परसेंट मिलता ही मिलता है बीएड, बीएड में। ठीक है, अगर मैं प्रॉपर बात करूं तो कानपुर यूनिवर्सिटी में पेपर थर्ड है आपका ये साइकोलॉजी का, ठीक है, जिसमें आपको व्रद्धि और विकास पढ़ने को मिलेगा। Lucknow university में आपका पेपर सेकंड है, शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य यानी कि साइकोलॉजी, ठीक है, और लखनऊ में पेपर सेकंड है, यूनिट आपकी ये फर्स्ट है, ठीक है, जहां आपको व्रद्धि और विकास टॉपिक मिलेगा। हम जानते हैं कि व्रद्धि और विकास आखिर होता क्या है, एक एक चीज को समझेंगे। पहले हम, मैंने अभी कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, पहले मैं आपको वो समझाऊंगा, ठीक है, ताकि एक भूमिका बन जाए और फिर मैं आपको बेहतरीन तरीके से समझा सकूं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पहले तो मैं पांच पॉइंट्स में आपको ग्रोथ और डेवलपमेंट बताऊंगा। उसके बाद फिर मेरे पास ये जो पुराने नोट्स हैं जिनसे मैंने पहले पढ़ाया था, ये कुछ नोट्स हैं। फिर मैं आपको इस प्रकार से अंतर बताऊंगा दोनों में, आखिर क्या अंतर है व्रद्धि और विकास। फिर हम जानें कि आखिर अभिवृद्धि और विकास क्या होता है, इनमें भी डिफरेंस क्या होता है। इस प्रकार से एक एक चीज़ को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। और ये पॉइंट्स पढ़ाने के बाद पहले मैं आपको यहाँ से कुछ इस बुक से बताऊंगा अभिवृद्धि और विकास क्या होता है। तो आज हम अभिवृद्धि और विकास को एकदम कतई क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं, आखिर व्रद्धि और विकास होता क्या है। अगर मैं बात करूं तो लोग इन दोनों को एक ही समझ लेते हैं कि व्रद्धि और विकास दोनों सेम है। जी नहीं, हम यूं कह सकते हैं कि परिवर्तन है। व्रद्धि और विकास को हम क्या कह सकते हैं, परिवर्तन कह सकते हैं कि व्रद्धि और विकास क्या है, एक परिवर्तन है, ठीक है, जो कि जीवन पर्यंत चलता है। आपको ही पता है कि कहा गया है, क्या कहा गया है कि परिवर्तन ही जीवन का नियम है। भाई अगर परिवर्तन नहीं हुआ, परिवर्तन ही रुक गया तो सब चीजें क्या होगा, स्थिर हो जाएंगी। तो परिवर्तन तो चलता रहता है। तो व्रद्धि और विकास को अगर एक शब्द में बोले तो वो परिवर्तन है, ठीक है। लेकिन हम इन दोनों को अलग-अलग समझेंगे। सबसे पहले क्या लिखा है कि व्रद्धि को व्यक्ति के वजन, उसकी उम्र, आकार और आदतों में होने वाले परिवर्तन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। यानी कि जो व्रद्धि है उसमें हम ये देख सकते हैं कि व्यक्ति का वजन कितना हुआ, व्यक्ति पहले कितना मोटा था अब कितना हुआ, हम पहले इतने इंच मोटे थे अब इतने इंच घट गए हैं, उसकी उम्र कितनी है, है ना, आकार क्या है। तो इस प्रकार से हम उसकी व्रद्धि को नाप सकते हैं। आपको बता दें कि भाई हम स्थिर नहीं है, जो मनुष्य है वो स्थिर तो है नहीं कि उसको एक बार फिट कर दिया और वो उसी बेस पे काम करता रहेगा, उसको अपडेट नहीं करेंगे तो वो उसी बेस पे काम करता रहेगा। जी नहीं, वो परिवर्तनशील है, उसमें परिवर्तन आता रहेगा, है ना।
तो या फिर रोबोट नहीं है जिसको जितने पे फिट कर दिया उतने पे काम करेगा, वो अपनी उम्र के साथ, समय के साथ परिवर्तित होता रहेगा, है ना। तो जो वृद्धि है उससे हम माप सकते हैं कि व्यक्ति का वजन कितना है, उसकी उम्र कितनी हो गई, उसका आकार कितना हो गया, या उसकी आदतों में कितना परिवर्तन हुआ। इस प्रकार से उसको हम माप सकते हैं, ठीक है। और आपको, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। जिनको मापा जा सकता है वो वृद्धि के अंतर्गत आते हैं। दूसरी बात है कि शरीर के जो मात्रात्मक पहलू हैं, यानी कि क्वांटिटेटिव बेस पे मात्रात्मक पहलुओं में होने वाले परिवर्तन वृद्धि कहलाते हैं। मात्रात्मक, फिर से वही बात कि उसका वजन कितना हो गया, उम्र कितनी हो गई, है ना, ये सब क्या है, मात्रात्मक है। वृद्धि एक आजीवन चलने वाली प्रक्रिया नहीं है। वृद्धि जो है वो एक आजीवन चलने वाली प्रक्रिया नहीं है, या परिपक्वता तक चलती है। भाई ये हमारे सामने, ये हमारी फिंगर्स हैं। जब हम छोटे होंगे तो ये हमारी फिंगर्स क्या होंगी, बहुत छोटी-छोटी होंगी, है ना। फिर क्या हुआ, हम इनसे चीज़ों को पकड़ नहीं पाते होंगे। फिर क्या हुआ, धीरे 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 क्या हुआ कि हमारी जो फिंगर्स थी ये मजबूत हुई, परिपक्व हो गई, परिपक्व हो गई, हमने चीज़ों को पकड़ना शुरू कर दिया, मजबूत हो गया हाथ हमारे, है ना, परिपक्वता आ गई। लेकिन क्या ये जीवन पर्यंत बढ़ेंगी उंगलियां हमारी? नहीं बढ़ेंगी। एक समय के साथ वृद्धि हमारी रुक जाती है, ठीक है, उसके बाद वृद्धि नहीं होती, परिपक्वता तक चलती है। जब चीज़ें मजबूत हो जाती हैं, हम, हमारी, हमारा शरीर क्या है, एक उम्र तक बढ़ता है, उसके बाद शरीर की, शरीर का जो बढ़ना है वो रुक जाता है, ठीक है। तो वृद्धि आजीवन नहीं चलती है, परिपक्वता तक चलती है। फिर विकास से रिलेटेड एक पॉइंट लिखा हुआ है कि जो विकास है वह एक व्यवस्थित परिवर्तन से है, एक सटीक तरीके से चलता है। विकास से तात्पर्य व्यवस्थित परिवर्तनों से है जो एक व्यक्ति को अपने पूरे जीवन काल में निर्भरता से आत्मनिर्भरता की ओर ले जाता है। यानी कि पहले जब हम पैदा हुए थे तो हम दूसरों पर डिपेंड थे, अपने पेरेंट्स पर डिपेंड थे। हमें कोई पानी ला दे, हमें कोई खाना दे दे, हमें कोई उठा करके चाय दे दे, या चाय है तो हम बच्चों क्या करते हैं, चाय होती फिर उसको ठंडा करते हैं, फिर बच्चे को देते हैं। बच्चा वो भी नहीं कर सकता, अगर हम दे देंगे तो डायरेक्ट वो गर्म गर्म पी जाएगा। बच्चा चाय भी ठंडी नहीं कर सकता, पानी भी नहीं ले सकता, यानी कि बच्चे को सूसू भी कराना पड़ता है, है ना। लेकिन धीरे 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 क्या होता है कि वो निर्भरता से आत्मनिर्भर हो जाता है। क्या हो जाता है? आत्मनिर्भर हो जाता है। फिर उसे किसी की, किसी से मांगने की जरूरत नहीं है, वो खुद उठ करके अपनी हर एक काम कर लेगा, नहा लेगा, धो लेगा, और कोई चीज लेनी है वो भी ले लेगा। तो वो निर्भरता से आत्मनिर्भर की तरफ गया। ये क्या था? ये उसके अंतर्गत, ये उसके अंदर विकास हुआ, है ना।
एक व्यवस्थित परिवर्तन के साथ होता है। व्यवस्थित परिवर्तन कैसे? बच्चा पैदा होता है, पहले वो क्रॉलिंग करता है। पहले क्रॉलिंग कहाँ करता है? पहले तो लेटा रहता है, फिर धीरे धीरे बैठना सीखता है, फिर धीरे धीरे अपने क्रॉलिंग करता है, अपने घुटनों पर चलता है। ऐसा थोड़ा है कि पैदा होने के बाद पहले बच्चा दौड़ने लगा, फिर अरे नहीं ये तो बैठना तो भूल ही गया था, फिर बैठना सीखा, या दौड़ने लगा, अरे ये तो क्रॉलिंग करना भूल ही गया। ऐसा नहीं है, इधर उधर नहीं होता, एक व्यवस्थित परिवर्तन होता है, एक सटीक ढंग होता है कि बालक पहले लेटा रहता है, फिर वो धीरे धीरे बैठना सीखता है, फिर क्रॉलिंग करना सीखता है, फिर वो धीरे धीरे लड़खड़ा के चलना सीखता है, किसी चीज़ को पकड़ के खड़ा होता है। तो ये एक व्यवस्थित परिवर्तन है, एक सटीक ढंग है, ठीक है। अपने पूरे जीवन काल में वो निर्भरता से आत्मनिर्भर की ओर बढ़ता है। यानी कि अगर हम यूं कहें तो विकास जो है वो गर्भ से कब्र तक जाता है। माँ के गर्भ से विकास शुरू हो जाता है और कब्र तक, यानी कि हमारी लास्ट उम्र तक हमारा विकास होता रहता है। ऐसा नहीं कि हम एक ही चीज पर टिके रहें। भाई परिवर्तन ही जीवन का नियम है। अगर आज हम, आज आप किसी स्कूल में पढ़ा रहे हैं तो जरूरी नहीं कि आप जीवन भर उसी स्कूल में पढ़ाएं, उससे आगे बढ़ने की कोशिश करें, वो भी हमारा विकास में आता है, ठीक है। उसमें भी आपको परिवर्तन करना है। आज आप अध्यापक हैं, कल आप प्रिंसिपल बने, है ना, तो अध्यापक हैं, हेडमास्टर बने, प्रिंसिपल बने और उससे आगे बढ़े, तो ये एक क्या है, प्रोसेस है। व्यक्ति अपने जीवन काल में कई तरह से विकसित होता है, शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक, ठीक है, कई तरह से विकसित होता है। चलिए अब हम जानते हैं और चीजें। मैं चार लाइनें इस बुक से आपको पढ़ाऊंगा। देखिए यहां पे यहां तक, यहां से यहां तक हम बुक से पढ़ेंगे। बालक के विकास की प्रक्रिया जन्म से पूर्व जब वह माता के गर्भ में आता है तभी से आरंभ हो जाती है। बालक के विकास की जो प्रक्रिया है, जो डेवलपमेंट का प्रोसेस है, वो जन्म से पहले ही शुरू हो जाता है जब वो माता के गर्भ में आता है, ठीक है। फिर जन्म के बाद शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था तक क्रमशः चलती रहती है। क्या विकास की बात हो रही है, ठीक है। इस प्रकार वह विकास की विभिन्न अवस्थाओं से गुजरता है जिनमें उसका शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक और सामाजिक विकास होता है। वहीं पे हॉर्लॉक ने लिखा है कि विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नई नई विशेषताएं, नई नई योग्यताएं आती हैं। Development results in new characteristics and new abilities, ठीक है। जो वृद्धि हमारी वो क्वांटिटेटिव होती है, मात्रात्मक होती है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। विकास एक बहुमुखी प्रक्रिया है जो कि मल्टीपल एस्पेक्ट्स में होता है। इसमें बहुत सी बातों का समावेश होता है।
शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययन में बालक का केवल बौद्धिक पक्ष ही नहीं बल्कि उसके व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास, मैंने कहा ना मल्टीपल एस्पेक्ट्स, सर्वांगीण विकास के लिए शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक अवस्थाएं भी महत्वपूर्ण हैं। विकास के ये सभी पक्ष परस्पर संबंधित हैं। बालक विकास का वर्णन करते समय विकास का अर्थ, स्वरूप, सिद्धांत और विकास के विभिन्न पक्षों पर प्रकाश डालना आवश्यक है। तो ये एक बात हो गई अभिवृद्धि और विकास की। ठीक है, अब हम आते हैं अपने मेन पॉइंट्स पर। देखिए, तो आपने पढ़ लिया कि यूं तो दोनों शब्द बढ़ने की दशा का संकेत करते हैं कि जो वृद्धि है वही विकास है, लेकिन इसमें डिफरेंस है। इस कारण से दोनों को एक ही अर्थ में प्रयोग किया जाता है, परंतु दोनों में अंतर होता है। विकास को यदि हम एक प्रक्रिया मानते हैं तो वृद्धि को हम उस प्रक्रिया का परिणाम मानना चाहिए। ठीक है, जो वृद्धि है ना वो विकास का ही एक हिस्सा है। प्रोफेसर सोरेनसन कहते हैं कि विकास एक गुणात्मक, गुणात्मक, ठीक है, परिस्थिति है, जबकि वृद्धि जो है वो परिमाणात्मक होती है। इसका उदाहरण उन्होंने लंबाई, मोटाई, भार, शब्द भंडार आदि में वृद्धि बता करके बताया कि ब-, शब्द भंडार यानी कि बालक पहले एक शब्द सीखेगा, पहले माँ माँ मामा मतलब माँ बोलेगा, फिर पापा बोलेगा, फिर धीरे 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 उसके शब्द भंडार में वृद्धि होती चली जाएगी। कितनी लंबाई हुई, कितना मोटापा आया, कितना वेट हुआ आदि, ये सब जो है मापन, मापन किया जा सकता है, इसको हम माप सकते हैं। और क्रमशः जो परिवर्तन होता है उससे वृद्धि का ज्ञान होता है कि कितनी वृद्धि इसके अंतर्गत, इसके अंदर हुई है। जब हम विकास पर ध्यान देते हैं तो ज्ञात होता है कि वृद्धि के साथ उसमें कुछ अन्य गुण भी आ गए हैं। भाई अगर हम बात करें तो अगर हम अपने, जब हम बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह साल के थे, अगर उन दिनों को याद करते हैं तो लगता है कि यार कितनी बेवकूफ़ी करते थे हम। बताओ कितनी छोटी-छोटी चीज़ों के लिए हम लड़ाई करते थे, लोगों को मार पीट आते थे, है ना। तो या फिर हम पहले बताओ कैसा सोचते थे, कितना मजा, कितनी हंसी आती है ना अपने आप पे उन सब बातों को याद करते। तो हमारा क्या हुआ, समय के साथ हमारे अंदर विकास हुआ, डेवलपमेंट हुआ, परिवर्तन हुआ और अब हम क्या है, मैच्योर हो गए, है ना। तो ये क्या है कि हमारी वृद्धि के साथ साथ हमारे साथ विकास भी हुआ, परिपक्वता आ गई हमारे अंदर, हमारे अंदर दृढ़ता आ गई, अब हम भटकते नहीं हैं। यह विकास का सूचक है, अतः विकास के अंतर्गत वृद्धि भी शामिल है। ठीक है, अब हम एक एक लाइन में इनका अंतर समझेंगे।
वृद्धि और डेवलपमेंट, ग्रोथ और व्रद्धि और विकास, Growth and Development. वृद्धि को मापा जा सकता है कि भाई कितना, कितने इंच तुम बढ़े, है ना, तुम्हारे नाखून कितने इंच बढ़े, कितना तुमने इसको काट दिया, ये सब हम माप सकते हैं। विकास को मापना कठिन होता है। कैसे भाई, कल तुम्हारे अंदर कितना विकास हुआ था, कल तुम्हारे अंदर कितनी समझ आई थी, आज तुम कितने समझदार हो गए हो, क्या इसको नाप सकते हैं, माप सकते हैं? जी नहीं माप सकते। पंद्रह साल पहले तुम्हारे अंदर कितनी समझ थी, आज कितनी समझ है, क्या इसको माप सकते हैं? जी नहीं। तो ये इसको, ये कॉम्प्लिकेटेड है, ये कठिन है, हम विकास को माप नहीं सकते। यह किशोरावस्था तक ही होती है, विकास जीवन पर्यंत चलता रहता है। यानी कि एक परिपक्वता जब आ जाती है, किशोरावस्था तक होती है, यानी कि जब हमारे अंदर परिपक्वता आ जाती है, चीज़ें हमारे अंदर जो है फिक्स हो जाती हैं, एक समय के बाद वृद्धि रुक जाती है और विकास पूरे जीवन पर्यंत यानी कि जन्म से कब्र तक होता है। वृद्धि शारीरिक परिवर्तन है। यह शारीरिक, मानसिक, सांवेगिक, सामाजिक सभी परिवर्तन, सांवेगिक यानी कि मल्टीपल एस्पेक्ट्स में होता है विकास। वृद्धि में होने वाले जो परिवर्तन हैं उन्हें सामान्य रूप से जीवन में देखा जा सकता है कि भाई आज से तुम मतलब चार छः दस महीने या साल भर पहले बच्चा कितना था, फिर उसका शरीर कितना बढ़ा, तो इसको हम देख सकते हैं कि पहले इतना था और अब इतना बढ़ा, ये है ना, एक मापा जा सकता है। लेकिन विकास को सामान्यतः देखा नहीं जा सकता, हम आइडिया नहीं लगा सकते, क्योंकि यह अप्रत्यक्ष होता है, दिखाई थोड़ा ना देखा देता है कि कल कितना तुम, तुम्हें कितना नॉलेज था, आज तुम्हें कितना नॉलेज है, वो अप्रत्यक्ष होता है। विकास अप्रत्यक्ष है। वृद्धि की प्रक्रिया आंतरिक एवं बाह्य दोनों रूप में होती है और विकास की प्रक्रिया केवल आंतरिक होती है, है ना। वृद्धि विकास का एक छोटा रूप है, वृद्धि जो है वो विकास का ही एक रूप है। विकास की सतत प्रक्रिया में यह एक छोटा सा चरण है और विकास शब्द एक विस्तृत शब्द है, वृद्धि विकास का ही एक भाग है, मैंने पहले भी बताया है। संकुचित अर्थ में शारीरिक आकार के बढ़ने को वृद्धि कहा जाता है। अगर हम बात कहें तो शारीरिक आकार को बढ़ने को वृद्धि कहते हैं और विकास जो है वह मानसिक क्रियाओं की ओर संकेत करता है, जिसमें हमारा सर्वांगीण विकास होता है, शारीरिक, मानसिक, सांवेगिक, सामाजिक, ये भावनात्मक, ये सभी परिवर्तन किसमें, विकास के अंतर्गत आ जाते हैं। ठीक है, चलिए एक अंतर और लिखा है, अभिवृद्धि और विकास, Growth and Development, ये भी है, हालांकि बात दोनों सेम ही है, कोई खास अंतर नहीं है। Difference between growth and development, ठीक है, बस इसको साइकोलॉजी की लैंग्वेज में अभिवृद्धि कहते हैं, बाकी वृद्धि तो वृद्धि ही है। ठीक है, अगर उसको मनोवैज्ञानिक शब्द बोलेंगे तो अभिवृद्धि है। तो एक छोटा सा अंतर यहाँ भी लिखा हुआ है, मैं इसको आपको बता देता हूँ।
केवल शारीरिक पक्ष में होने वाला परिवर्तन वृद्धि कहलाता है, संपूर्ण पक्षों में होने वाला परिवर्तन विकास कहलाता है। लंबाई, चौड़ाई, भार में वृद्धि वृद्धि है, कार्य क्षमता में वृद्धि विकास है। अभिवृद्धि का एक संकुचित अर्थ है कि शारीरिक परिवर्तन वृद्धि है, लेकिन इसका एक व्यापक अर्थ होता है विकास का, है ना। ये एक पक्षीय होती है, ये सिंगल एस्पेक्ट्स में काम करती है, ये मल्टीपल एस्पेक्ट्स में काम करती है, यानी कि ये बहुआयामी होती है, जिसमें हमारा सामाजिक, सांवेगिक, शारीरिक, भावनात्मक सभी विकास आ जाएंगे। ये दिखाई पड़ती है और ये बाह्य और आंतरिक दोनों होती है। कुछ समय के पश्चात रुक जाना वृद्धि के अंतर्गत आता है, जबकि विकास हमारा जीवन पर्यंत चलता है, जन्म से कब्र तक चलता है। केवल आकार बढ़ने से संबंधित है कौन? वृद्धि, और यह संपूर्ण परिवर्तनों से संबंधित है। सीधे नापा तोला जा सकता है, इसको मापना संभव नहीं है। यह हमारा परिमाणात्मक, मात्रात्मक और संख्यात्मक होता है, जबकि यह परिमाणात्मक और गुणात्मक। कौन? विकास। अभिवृद्धि में विकास निहित नहीं होता, लेकिन विकास में अभिवृद्धि निहित होती है। जो डेवलपमेंट है उसके अंतर्गत वृद्धि भी आती है, लेकिन वृद्धि में विकास नहीं आता। सो गाइस, ये एक छोटा सा टॉपिक जो मैंने आप तक शेयर किया, अभिवृद्धि और विकास, ठीक है। जो भी पेड स्टूडेंट्स हैं उनको इसकी पीडीएफ पहुंचाई जा चुकी है, और अगर कोई रहता है तो वो कॉल करे, उसको तुरंत भेज दी जाएगी, ठीक है। एक फ़ीस है, फीस फाइव हंड्रेड है, जिसके अंतर्गत आपको सभी पीडीएफ्स प्रोवाइड कराई जाती हैं। ओके, हमारा एक और चैनल है एसपी सर ब्लॉग्स के नाम से, अगर आपने हमें यहाँ नहीं फॉलो किया तो आप हमारे साथ यहाँ भी जुड़ सकते हैं। और अगर आपका कोई कमेंट है, कोई राय है, कुछ जानना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कमेंट बॉक्स में उसका कमेंट छोड़ दीजिए, मैं हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने का प्रयास करता हूँ। चलिए मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।